तेश की राजनीती में कब कौन समुद्धा तूल पकड़ ले इसका अनुमान लगा पाना बहुत ही कठिन काम है अब ऐसे में एक बार आम का मुद्धा फिर से तूल पकड़ रहा है दरसल कॉंग्रेश नेतार राहूल गांधी ने यूपी के आम के स्वाथ को लेकर कहा कि मु राहूल के दिये इस बयान पर उत्तरप्रदेश के मुक्कमंत्री योगिया इतनाथ ने करारा तंज कसा और ट्विट करते हुए कहा कि क्या करें राहूल जी आपका टेस्ट ही विभाजनकारी है वही कस्मीर से कन्यकुमाई तक भारत का श्वाथ एक है लेकिन आप इसमें भी विभाजन कर रहे हैं इसके साथ ही बीजेपी नेताओं ने भी राहूल गांधी को इस बयान पर आणे हाथ हो लिया है गोरगपुर से बीजेपी सांसर रवी किशन शुकला ने भी राहूल गांधी के बयान पर निशाना साधा है रवी किसन ने ट्विट करते हुए कहा कि राहूल जी को उत्तरप्रदेश का आम नहीं पसंद और उत्तरप्रदेश को कॉंग्रेस नहीं पसंद हिसाब बराबर आपको बता दें कि पेकासस जासुसी मामले में किंद्र सरकार पर हमला बोलने के लिए प्रेस कॉंफरेंस करने आए कॉंग्रेस सांसर राहूल गांधी ने हलके पुल के अंदाज में सवाल का जबाब दिया प्रेस कॉंफरेंस के लिए इंतजार कर रहे पत्रकारों ने राहुल गांधी और उनके पास में मौझूद कॉंग्रेस नेता केशी बेडु गोपाल और रणदीव सुर्जेवाला से आम की पसंद पर सवाल पूछ लिया जिसके जबाब में राहुल कानी ने कहा कि उन्हें यूपी काम नहीं पसंद है बलकि आंद्रप्रदेश काम पसंद है हालांकि लंगडा आम फिर भी ठीक है लेकिन दशहरी मेरे लिए काफी मीठा हो जाता है जिसके बाद इस सवाल जबाब का वीडियो बाइरल हो गया ओनाती सिर्फ प्रश जबसे राहुल गांधी कांग्रेस की परंपरागा सीड अमेठी से चुनाव हारे हैं तब से उत्तरप्रदेश के बारे में वह कभी-कभी ऐसे बयान देते नजर आते हैं जिसको सुनना काफी दिल्चस होता है वहें उन्होंने केरल के वायनार्ट से 2019 लोग सभा में चुनाव जीता था और सांसत बने थे जिसके बाद त्यक्सर केरल की तारीफ करते वो नजर आते हैं फिलहाल राहुल की इस बयान के बाद बीजेपी निसे उत्तरप्रदेश की संस्क्रती और आस्था से चोड़ कर राजनीतिक पूल दे दिया है और राजनीति के कल्यारे में पियम मोजी और अक्षय कुमार की आम वाले इंटर्वियू के बाद अब राहुल का आम परवयान चर्चा का भी से बना हुआ है ब्यूरो रिपोर्ट नमन सत्तिनियोज